अपने घरों में रहकर त्योहार बड़ी साध्गी पुर्ण तरीके से मना रहे हैं ये सारी बातें बहुती प्रेरक हैं बहुती प्रसौंसलिया है मैं नए वश्वर आपके आपके परिवार जन के उत्तम स्वात की मंगल कामना करता हूँ साथ्यों आज पूरे विश्व में कोरोना वैस्विक महामारी की जो स्थिती है हम सब उसे भलिभाति परिचीत है अन्य देशों के मुकाबले भारत ने कैसे अपने यहां संक्रमन को रोकने के प्रयास किये आप इसके सहबागी भी रहे हैं और साक्षी भी जब हमारे हाँ करोनों का एग भी केस नहीं था उससे पहले ही भारत ने कोरोना प्रभावित देशों से आने वाली यात्रियों की एयरपोर्ट पर स्क्रेनिंग शुरू कर दी थी कोरोना के मरीज सो तक पहुँचे उससे पहले ही भारत ने विदेश से आए हर यात्रि के लिए चौदा दिन का आइसोलेशन अनिवार्य कर दिया था अनेक जगहों पर मौल हो थियेटर हो क्लब हो जीम हो बंद करिये जा चुके थे साथियों जब हमारे हाँ कोरोना के सिरफ पान सो पचास केस थे तभी भारत ने 21 दिन के संपुर्ण लॉकडाउन का एक बहुत बड़ा कदम उठा लिया था भारत ने समस्या बढ़ने का इंतजार नहीं किया बलकि जैसे ही समस्या दिखी उसे तेजी से फैंसले लेकर उसी समय रोकने का भर्षक प्रयास किया साथियों वैसे एक ऐसा संकट है जिसमें किसी भी देश के साथ तुलना करना उचित नहीं है लेकिन फिर भी कुछ सच्चाईयों को हम नकार नहीं सकते हैं ये भी एक सच्चाई है कि अगर दुनिया के बड़े बड़े सामर्थवान देशों में कोरोना से जुड़े आंकड़े देखें तो उनकी तुलना में आज भारत बहुत संबली हुई स्थिति में है महिना डेड़ महिना पहले कई देश कोरोना संकरमन के मामले में एक प्रकार से भारत के बराबर खड़े थे आज उन देशों में भारत की तुलना में कोरोना के केसिस 25 से 30 गुना ज्यादा बढ़ गए है उन देशों में हजारों लोगों की दुखद मृत्ति हो चुकी है भारत ने होलिस्टिक एप्रोच न अपनाई होती इंटीग्रेटेड एप्रोच न अपनाई होती समय पर तेज फैसले न लिये होते तो आज भारत के स्थिती क्या होती इसकी कलपना करते ही रूएं खड़े हो जाते हैं लेकिन बीते दिनों के अनुभवों से ये साफ है कि हमने जो रास्ता चुना है आज की स्थिती में वही हमारे लिए सही है